नमस्कार, मैं हूं मुस्कान अजमानी और आप देख रहे हैं देश का लोकप्रिय चैनल प्राइम टीवी। उत्तर प्रदेश सहकारिता ग्राम विकास बैंक समिति की तिरालीसवीं वार्षिक सामान्य निकाय की बैठक का आयोजन राजधानी लखनऊ के इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में हुआ। वह इस आयोजन में सूबे के डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक मुख्य अतिथि और राज्य मंत्री सहकारिता जेपीएस राठौर विशिष्ट अतिथि के रूप में सम्मिलित हुए।
इस समय हमारे साथ सहकारिता मंत्री उत्तर प्रदेश जेपीएस राठौर जी हैं, आइए उनसे बातचीत करते हैं। दूसरे कार्यकाल का एक साल पूरा होने वाला है, क्या कुछ कहेंगे इस पर?
ऐसा है कि बहुत अच्छा एक साल बीता है और पब्लिक को बहुत आराम हुई है और माननीय मुख्यमंत्री जी के उत्तर प्रदेश सरकार से जनता बहुत खुश है और आशान्वित है कि रोज़ नए नए सुधार आ रहे हैं, जनता की परेशानियों को सुना जा रहा है और प्रदेश सरकार का एक एक मंत्री, एक एक कर्मचारी, अधिकारी सब लोग लगे हुए हैं जनता के उसके लिए। और मुझे मतलब आज बहुत संतुष्टि हो रही जिस प्रकार से जनता का आशीर्वाद मिल रहा है।
सर, समाजवादी पार्टी कह रही है कि 50 से ज़्यादा सीटें आने वाली लोकसभा चुनाव में वो जीतने वाली है और बीजेपी का सुपड़ा जो है साफ करने वाली है।
वो तो उस समय भी कितनी 400 सीट जीत रहे थे ना, तो वो अब उसी हिसाब से फिर से जीतेंगे। तो उनका तो पता है किस तरीके से बातें करते हैं। ठीक।
तो ये थे हमारे साथ सहकारिता मंत्री जेपीएस राठौर जी, जिन्होंने कहा है कि एक साल जो सरकार के पूरे हो रहे हैं उस पर काफ़ी अच्छा एक साल का कार्यकाल सरकार का रहा है। जनता जो है इस सरकार में काफ़ी खुश है। वीडियो जर्नलिस्ट विजय के साथ मैं विवेक शाही, प्राइम टीवी, लखनऊ।
तो UPSGVBL की वार्षिक बैठक का आयोजन लखनऊ के इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में हुआ, जहां हमारे सहयोगी ने शिरकत की। इस दौरान वहां की तस्वीरें भी हमने लगातार आप तक पहुंचाई कि किस तरीके से वार्षिक बैठक का आयोजन किया गया था। खबरों का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा, आप देखते रहिए प्राइम टीवी।